हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट पीनट रोल, जो कि Bina gas jalaye बनाएंगे। सिर्फ पाँच मिनट में बनकर तैयार होने वाली रेसिपी है दोस्तों। और देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली रेसिपी है दोस्तों। और ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है, खाने में बिल्कुल मावे जैसी लगेगी। तो चलिए दोस्तों फुल रेसिपी देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए मूंगफली, जो कि हमने वन बाय फोर्थ कप लिया है और हमने ये भुनी हुई मूंगफली ली है, मतलब रोस्टेड पीनट। और उसके साथ ले लेंगे उतना ही, मतलब वन बाय फोर्थ कप नारियल का पाउडर। और ये हमने छः से सात काजू ले लिए हैं, इनको भी हम साथ में पीस लेंगे। तो चलिए अब हम सारी चीज़ों का ना एकदम फाइन सा पाउडर बना लेंगे। तो दोस्तों ये पाउडर तो नहीं बनता है, ये कुछ इस प्रकार का पेस्ट बन जाता है। जब हम मूंगफली को किसी भी चीज़ में डालकर पीसते हैं ना, तो ये मतलब बहुत ज़्यादा इसमें मूंगफली में ऑयल होता है, तो बहुत ज़्यादा ये कुछ इस तरह से पेस्ट बन जाता है। बहुत ज़्यादा हमें बारीक पीसना होता है। तो ये देखिए दोस्तों इस तरह से पेस्ट बन चुका है। तो इसको हम निकाल लेंगे एक बाउल में और दिखा देते हैं कि कितना बारीक होना चाहिए। ये देखिए दोस्तों बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बनना चाहिए, बिल्कुल इसमें ना मोटे मोटे चंक्स नहीं, मतलब दाने बिल्कुल नहीं होने चाहिए। तो चलिए इसको हम निकाल लेते हैं एक बाउल में। और ये देखिए अब हम क्या करेंगे, फिर से मिक्सी जार लेंगे और इसमें हम पीस लेंगे चीनी। तो मैंने यहाँ पर वन बाय फोर्थ कप चीनी लिया है। अगर आपके पास शुगर पाउडर है तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। साथ में दो इलायची को इसी में तोड़ के डाल देंगे और दोनों चीज़ों को बढ़िया से हमें चीनी को भी बहुत बढ़िया से फाइन से पीसना है। और ये देखिए इसको भी हम इसमें डाल देंगे और इसको हम मिक्स करेंगे बढ़िया से। तो चलिए दोस्तों इसको बढ़िया से मिक्स करते हैं। साथ में हम ले लेते हैं आधा कप मिल्क पाउडर। तो हम बहुत ज़्यादा मिल्क पाउडर नहीं यूज़ करेंगे इस रेसिपी के लिए, सिर्फ मैंने आधा कप मिल्क पाउडर लिया है। अगर आप ज़्यादा मिल्क पाउडर डालना चाहते हैं तो आप टोटल एक कप भी ले सकते हैं। और अब हम इसको बढ़िया से मसलते हुए अच्छे से इसमें हम जैसे मोयन हम किसी चीज़ में लगाते हैं ना, तो बिल्कुल वैसा ही हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों जैसे हम मैदा वगैरह में मोयन लगाते हैं तो सेम वैसा ही हो जाएगा, क्योंकि जो मूंगफली का तेल होता है ना उससे ये डो नहीं बनेगा, मोयन लग जाएगा। तो अब हम दूध से इसका डो लगाएंगे। तो मैंने अभी दो चम्मच दूध डाला है। ठंडा दूध है, उबला हुआ दूध होना चाहिए और ठंडा बढ़िया दूध होना चाहिए। और थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे, जैसा कि देख रहे हैं आप लोग। पहले मैंने दो चम्मच दूध डाला था, उसके बाद मैंने एक चम्मच दूध और डाला है और ज़रूरत पड़ेगी तो मैं एक चम्मच दूध और डालूंगी। टोटल चार से पाँच चम्मच दूध लग जाता है। और इसको बढ़िया से हम, हमें ना थोड़ा सा मतलब सॉफ्ट डो लगाना है, बहुत ज़्यादा हमें इसका हार्ड डो नहीं लगाना है। तो ये देखिए डो लग चुका है। अब इसके हम दो भाग कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे फूड कलर। आप सिंपल भी बना सकते हैं, प्लेन भी, बिना फूड कलर के भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसमें डालूंगी लेमन फूड कलर, मतलब येलो, और इसको बढ़िया से मिक्स करेंगे, बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। और दोस्तों जब हम इस तरह से मिक्स करते हैं ना तो मूंगफली का ऑयल बहुत ही ज़्यादा जो है मतलब निकलता है। तो ये देखिए बढ़िया से मिक्स हो चुका है। तो इसको मिक्स करते टाइम ये बहुत ज़्यादा बिखरता है, तो आप इसको बढ़िया से मिक्स कर लीजिए अच्छे से समेटते हुए। और ये देखिए कितना ज़्यादा इसमें से ऑयल निकल गया है।
तो अब हम क्या करेंगे, वाइट वाला लेंगे और इस तरह से हम इसको ना दबाते, ये आसानी से रोल नहीं बनता है दोस्तों। जब हम इस तरह से इसको गोल गोल करते हैं तो ये बीच से ना फैल जाता है, तो इसको हम इस तरह से दबाते हुए रोल बनाएंगे और इस तरह से हम दबाते हुए रोल बनाएंगे ना तो फिर बहुत बढ़िया से ये रोल बन जाएगा। तो इस तरह से हम इसके थोड़े थोड़े से दो भाग कर लेंगे और इस तरह से बढ़िया से बीच बीच में मैं दबाते हुए भी इसका रोल बना रही हूँ। और ये देखिए इस तरह से हमें रोल बना लेना है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से दबा दबा के बनाएंगे ना तो फिर इजीली जो है रोल इसका बन जाएगा। और नहीं दबाना चाहते हैं, मतलब इस तरह से नहीं करना चाहते तो आप थोड़ा सा ना इसका डो मतलब हाथों से मसल दीजिए, फिर उस तरह से डो बन जाएगा। तो ये देखिए अब इसके इस तरह से रोल बनाकर मैंने एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था और इस पर हम चांदी वर्क लगाकर इसको हम कट कर लेंगे। और ये देखिए इस तरह से हम इस पर थोड़ा सा चांदी वर्क लगा देंगे तो इससे थोड़ा सा मिठाई का जो लुक है ना वो थोड़ा सा और ज़्यादा सुंदर लगेगा। और इस तरह से मनचाहे आकार में हम इसको कट कर लेंगे। काटने से ही पता चल रहा है ना दोस्तों कि कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। और ये दोस्तों ऐसी रेसिपी है कि किसी भी टाइम आप इसको बनाकर खा सकते हैं, जो कि सिर्फ पाँच मिनट में बन जाती है दोस्तों। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और फटाफट से बनने वाली रेसिपी है। आप इसको आधे घंटे भी रख देंगे फ्रिज में तब भी ये सेट हो जाएगी। और देख सकते हैं दोस्तों इस लुक जो है कितना प्यारा लग रहा है देखने में, कितनी ज़्यादा सुंदर लगती है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी दोस्तों। तो इसी तरह से आप भी बनाएं, आप भी इंजॉय करें। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे दोस्तों आप लोगों को आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो इसी तरह से आप भी बनाएं, आप भी इंजॉय करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। बाय दोस्तों।